हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल में। बात करेंगे इस वीडियो में शिक्षा विभाग से जुड़े बड़े अपडेट्स की और जानकारी की। तो बात करें तो शिक्षा विभाग से जुड़ी बड़ी खबर आ रही है और वो है प्रारंभिक शिक्षा स्टाफिंग के अंतर्गत शैक्षणिक कार्मिकों के पुनर्निर्धारण से अधिशेष हुए कार्मिकों के संबंध में और उनकी नियुक्ति को लेकर बड़ा ऑर्डर जारी किया गया है। साथ ही 6D को लेकर भी बड़ी अपडेट आ रही है। तो स्टाफिंग जो पैटर्न हुआ था उसमें शैक्षणिक कार्मिकों के पुनर्निर्धारण किए गए थे पद और उसमें अधिशेष शिक्षकों के लिए पदस्थापन के आदेश हाल ही में जारी किए गए थे। उसी को लेकर ऑर्डर दिया गया है कि कार्यालय के पत्र दिनांक तेईस छः दो हज़ार बाईस यानी तेईस जून दो हज़ार बाईस के द्वारा नामांकन के आधार पर staffingpattern यानी पुनर्निर्धारण के पश्चात समस्त काउंसलिंग प्रक्रिया के जरिए पदस्थापित अधिशेष कार्मिकों की शाला दर्पण पोर्टल के माध्यम से कार्य मुक्ति कार्यगण दिनांक तीस जून दो हज़ार बाईस तक आवश्यक रूप से किए जाने के निर्देश प्रदान किए गए थे। उक्त अनुसार की जाने वाली कार्यमुक्ति कार्यगण की प्रक्रिया अन्य आगामी आदेश तक के लिए तत्काल प्रभाव से स्थगित की जाती है। यानी कि staffingpattern के अंतर्गत जो कार्यगण करवाया जाना था 30 जून तक, उस पर रोक लगा दी गई है आगामी आदेश तक। जैसा कि लिखा गया ऑर्डर में कार्य मुक्ति कार्यगण की अंतिम दिनांक 30 जून तक थी और कई कार्मिकों ने इसकी निर्देश के अनुसार जो है अधिशेष कार्मिकों ने ज्वाइनिंग भी कर ली होगी। तो उक्त अनुसार अब की जाने वाली कार्य मुक्ति कार्यगण की प्रक्रिया अन्य आगामी आदेश तक के लिए तत्काल प्रभाव से स्थगित की जाती है। ये बड़ा ऑर्डर staffingpattern को लेकर दिया गया है, जिसमें staffingpattern के तहत नियुक्ति प्रक्रिया पर है पदस्थापन पर रोक लगा दी गई है। साथ ही बात करेंगे एक और ऑर्डर पर, जिसमें शिक्षा विभाग ने फिर से शायद इस पर भी रोक लगा दी है और वो है सत्ताईस छः दो हज़ार बाईस का ही ये ऑर्डर, जिसमें राजस्थान शिक्षा अधीनस्थ सेवा नियम 2021 के अंतर्गत होने वाली 6D सेटअप परिवर्तन को लेकर बड़ा निर्णय लिया गया है, जिसमें भी रोक लगा दी गई है। तो 6D की सूची में चयनित शिक्षकों में से माध्यमिक शिक्षा के विद्यालय में रिक्त पदों की सीमा तक जो भी है आठ पाँच दो हज़ार सोलह द्वारा जारी निर्देशों के अनुसार माध्यमिक शिक्षा विभाग में सेटअप परिवर्तन करने के आदेश जो भी क्रमांक थे चौबीस छः दो हज़ार बाईस को तत्काल प्रभाव से प्रत्याहरित किया जाता है। यानी 6D पर भी रोक लगा दी गई है। ये दोनों ऑर्डर बड़े महत्वपूर्ण ऑर्डर है शिक्षा विभाग के कर्मचारियों के लिए, जिसमें अब staffingpattern के अंतर्गत अधिशेष हुए कार्मिक थे जिन्होंने ज्वाइन कर ली, वो तो ज्वाइन हो चुके हैं। अब जो अधिशेष है अब उनके ऊपर रोक आ चुकी है। साथ ही 6D की प्रक्रिया पर भी पूर्ण रूप से रोक लगा दी गई है। ऑर्डर जो चौबीस छः दो हज़ार बाईस को जारी हुआ था उसको प्रत्याहरित किया गया है। यानी कि 6D की प्रक्रिया को रोक दिया, staffingpattern की प्रक्रिया को शिक्षा विभाग द्वारा रोक दिया गया है। इसका मतलब साफ जाहिर होता है कि आगामी आधे दिनों में अब ट्रांसफ़र का मौका मिल सकता है, यानी ट्रांसफ़र खुल सकते हैं। ये बीच में ट्रांसफ़र के बीच में ये जो चल रही थी प्रक्रिया को रोक दिया गया है। धन्यवाद, बड़ी अपडेट।